डियर स्टूडेंट्स, इस क्लास में सभी का welcome है। आज जो टॉपिक हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं उसका नाम है aromaticity. मतलब क्या हुआ, property of compound showing aromatic character. देखिए, एरोमेटिक कंपाउंड जो होता है, यानी जो aromaticity की जो प्रॉपर्टी शो करता है उसका एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक होता है। ये कंपाउंड क्या होता है, साइक्लिक होता है, प्लेनर होता है और हकल्स के नियम का पालन करता है। तो इस तरह से देखते हैं कि ये इसमें जो पाई इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो डीलोकलाइज्ड होते हैं और इसके चलते कंपाउंड्स की जो एरोमेटिक कंपाउंड है उनकी स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है, जिससे ये जो रिएक्शंस देते हैं वो एक अलग कैटेगरी के होते हैं, स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक के होते हैं और वो रिएक्शंस क्या होता है, जनरली इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है। देखिए, ये जो एरोमेटिक कंपाउंड्स है, जैसे बेंजीन है, नेफ्थलीन है, फ्यूरेन है, पिरिडीन है, ये एरोमेटिक कंपाउंड्स है। इसके अलावा और बहुत सारे एरोमेटिक कंपाउंड्स है। तो ये जैसे फ्यूरेन है या पिरिडीन है, ये हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स है। तो ये देखिए, इनकी जो एरोमेटिक कैरेक्टर है सब ये अलग-अलग ये होते हैं। तो ये जो एरोमेटिक कंपाउंड्स होगा वो फॉलोइंग कंडीशंस को फॉलो करना ज़रूरी है। जैसे ये क्या, it must be cyclic and planar. तो सबसे पहला जो कंडीशन है कि ये साइक्लिक होना चाहिए और दूसरा क्या है, ये प्लेनर होना चाहिए। मतलब इसमें जो हाइब्रिडाइजेशन होगा वो एस पी टू होगा और इसमें क्या है कि ये, ए, alternate single and double bond होगा, यानी जो सिस्टम होगा वो डीलोकलाइज्ड होगा ये। और ये डीलोकलाइजेशन ही कंपाउंड्स को क्या हुआ कि स्पेशल जो है वो स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। दूसरा है ये, तो इसलिए ये pi electrons must be delocalised, मतलब ये इसलिए ये ज़्यादा इसको एम्फेसिस दिया गया है कि जो पाई इलेक्ट्रॉन्स एरोमेटिक सिस्टम में होंगे वो डीलोकलाइज्ड होंगे। और तीसरा जो होगा ये क्या है कि हकल्स के नियम को फॉलो करेगा, मतलब क्या है ये four n plus two pi electrons होने चाहिए। जैसे देखिए इसमें क्या है एन का मान क्या है कि ये ज़ीरो हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है एंड सो ऑन। तो अगर एन बराबर ज़ीरो है तो इसमें सिस्टम जो एरोमेटिक सिस्टम होगा वो ए, ए, इसमें दो पाई इलेक्ट्रॉन होंगे, यानी एक ये इसमें देखिए डबल बॉन्ड है और ये साइक्लोप्रोपिनाइल कटाइन है ये। तो इसमें क्या है कि एक पा एक डबल बॉन्ड है और एक कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है। तो इस तरह से ये एरोमेटिक कैरेक्टर शो करता है। दूसरा है एन बराबर वन है तो ये इसमें देखिए ये सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन होगा, इसका मतलब ये तीन डबल बॉन्ड है और ये जो बेंजीन है ये मोस्ट स्टडीड जो है वो कंपाउंड है ये, तो ये बेंजीन है। और एन बराबर टू है तो ये टेन पाई इलेक्ट्रॉन्स है, यानी पाँच इसमें डबल बॉन्ड है। तो इस तरह से देखते हैं कि एन का मान ये ज़ीरो रखते हैं या वन रखते हैं या टू रखते हैं, तो इस तरह से ये आ, ये अलग अलग है कि ये एरोमेटिक कंपाउंड्स हमें मिल रहा है और ये हकल्स के नियम को ये फॉलो कर रहा है। इसके साथ साथ जो मतलब ये कंडीशंस है एरोमेटिक कंपाउंड्स के लिए, यानी जो कंपाउंड aromaticity की प्रॉपर्टी को शो करता है उसको ये फॉलो कर पा रहा है। देखिए स्टेबिलिटी ऑफ जो एरोमेटिक कंपाउंड होगा ये रिजोनेंस के वजह से होगा। देखिए यहाँ ये बेंजीन में रिजोनेंस दिखाया गया है, तो ये देखिए ये पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ डीलोकलाइज्ड हो रहा है। इसका मतलब इसमें ये पाई इलेक्ट्रॉन्स का जो पोजीशन है वो फिक्स्ड नहीं है। और ये देखिए ये जो है ये यहाँ पर दिखाया गया है कि ये डॉट डॉट से दिखाया गया है या दूसरे स्ट्रक्चर में ये गोला ये बिल्कुल है, ये तो ये हाइब्रिड स्ट्रक्चर है इसका। तो ये ना तो क्या है कि ये जो डबल बॉन्ड जिसमें फिक्स है इस को ये जो है वो बेंजीन के प्रॉपर्टी को सही डिस्क्राइब नहीं कर पा रहा पाता है, बल्कि ये जो हाइब्रिड स्ट्रक्चर है जिसमें ये पाई इलेक्ट्रॉन्स क्या है डीलोकलाइज्ड है, मतलब कोई भी ये, ये जो इलेक्ट्रोफाइल यहाँ अटैक करता है तो क-, ये बेंजीन के कोई भी कार्बन पर अटैक कर सकता है, इसलिए ये हाइब्रिड स्ट्रक्चर या हाइब्रिड फॉर्म जो ये, ये कंपाउंड के प्रॉपर्टी को यानी बेंजीन के प्रॉपर्टी को ये सही से डिस्क्राइब करेगा। और देखिए चौथा क्या है, aromatic compound generally gives electrophilic substitution reaction substitution easily. तो देखिए इस तरह से ये क्या है कि ये जो एरोमेटिक कंपाउंड्स होगा उसमें इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन आसानी से होगा। तो देखिए Huckel gave his rule on for aromatic compound, that is Huckel's rules on the basis of linear combination of atomic orbital which is based on molecular orbital theory. तो देखिए जो हकल्स ने अपना जो रूल्स दिया है वो मोलिकुलर ऑर्बिटल थ्योरी के linear combination of atomic orbital के बेसिस पर दिया है, जिसे शॉर्ट में एल सी ए ओ कहा जाता है। और इस बेसिस पर ये, अ, कंक्लूज़न निकाला जाता है कि भाई इसमें, इस सिस्टम में ये कंपाउंड्स की जो एनर्जी होती है वो मिनिमम होती है, और जब ये क-, किसी भी सिस्टम की एनर्जी अगर मिनिमम होती है तो उसकी स्टेबिलिटी मैक्सिमम होती है। ये जनरल रूल है for the stability of a system. अब देखिए बहुत सारे ये सिस्टम ऐसे हैं जिसमें ये, हम्म, एरोमेटिक बेंजोनॉइड सिस्टम नहीं है, अ, वो बेंजीन रिंग नहीं है, लेकिन वो एरोमेटिक्स होते हैं, जैसे ये एजोलीन है। अ, और इसके अलावा ये देखिए इसमें क्या है कि ये दो ये रिंग यहाँ पर है ये, तो इस तरह से इसे क्या है ये एजोलीन कहा गया ये, तो ये नॉन बेंजोनॉइड कंपाउंड है। दूसरे जो कंपाउंड है इसमें ये क्या है कि ये साइक्लोपेंटाडाइनाइल ये कार्बेनाइन है या एनाइन है, इसमें देखिए दो डबल बॉन्ड है और एक नेगेटिव चार्ज है जो दो इलेक्ट्रॉन्स के बराबर होते हैं, तो ये क्या है कि इसमें यह रिजोनेंस स्ट्रक्चर पाया जाएगा। उसी तरह से देखिए ट्रोपिलियम कटायन है, तो इसमें भी क्या है कि ये देखिए एरोमेटिक सिस्टम है और उस तरह से इसमें ये इंक्री-, जो रिजोनेंस स्ट्रक्चर होगा ये इसके चलते इस सिस्टम की स्टेबिलिटी हमें इंक्रीज्ड मिलेगी, इसलिए सिस्टम ज़्यादा अब देखिए ये due to resonance stability of aero aromatic compound is increased, larger the structure of compound greater the stability. किसी सिस्टम की जितना ज़्यादा जो है वो स्ट्रक्चर होंगे संख्या में उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी होगी। तो उस बेसिस पर ये देखा गया है कि भाई ये जो aromaticity है इसमें ये जो कंपाउंड रिजोनेंस का जो ये घटना या फेनोमेनन शो करता है उसमें कंपाउंड्स की जो स्ट्रक्चर होते हैं वो अधिक होते हैं in comparison to other system, यानी ओपन सिस्टम, तो वो उसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी। देखिए अब क्या है कि ये जो कोई भी ये बेंजीन है या कोई दूसरे जो एरोमेटिक कंपाउंड है वो उसमें पाई इलेक्ट्रॉन्स क्या हुए हैं डीलोकलाइज्ड होते हैं, जिसके वजह से उनकी स्टेबिलिटी इंक्रीज़ हो जाती है। और देखिए इन सभी जो कंपाउंड्स के जो स्ट्रक्चर हैं, कंपाउंड के स्ट्रक्चर के और नेचर के बेसिस पर हम डिसाइड करते हैं कि भाई वो किस तरह का रिएक्शन देगा। तो मेन पर्पस जो स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग का है वो हमें ये जान कंपाउंड्स का स्ट्रक्चर और उसके नेचर के बारे में जानना है, और इस बारे इससे हम लोग ये जानकारी प्राप्त करते हैं कि वो कंपाउंड किस तरह का रिएक्शंस देगा, तो उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होगी, फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ क्या होगी। तो ये जितने सारे जो हम लोग इनके जो स्ट्रक्चर एंड जो है बॉन्डिंग में स्टडी कर रहे हैं, इनके कंपाउंड्स की जो मतलब प्रॉपर्टी ये स्ट्रक्चर के बारे में, तो उसे हम लोग ये कंक्लूज़न निकालते हैं कि वो कंपाउंड्स जो है वो किस तरह का रिएक्शन देता है या उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होगी। तो उसे यहाँ देखिए aromaticity के बारे में भी इसे ये यहाँ पर ये डिस्कस किया गया है कि इन बेंजीन और in aromatic in in any aromatic compounds pi electrons are delocalized and so this property of delocalization gives idea of chemical property of aero of aromatic compound. ये कोई भी जो एरोमेटिक सिस्टम है जिसमें पाई इलेक्ट्रॉन्स डीलोकलाइज्ड होता है, उससे हम लोग क्या है कि उस वो किस तरह का केमिकल रिएक्शंस देगा इसके बारे में ये कंक्लूज़न हम लोग निकालते हैं। और ड्यू टू Delocalization, electrophilic electrophile can attack any carbon atom of benzene ring because there is a equal probability of attack of electrophile in aromatic system. This give rise to reason for electrophilic substitution reaction. तो इससे हम देखते हैं कि जो देखिए ऊपर में जो बेंजीन का ये रिजोनेंस स्ट्रक्चर दिया गया है और इसमें जो इसका जो हाइब्रिड स्ट्रक्चर है यह हाइब्रिड फॉर्म है, तो देखते हैं कि ये छः कार्बन इसमें कहीं पर भी इलेक्ट्रोफाइल अटैक कर सकता है। तो इस तरह से ये दूसरे भी सिस्टम में हम लोग ये कंक्लूज़न ड्रा करते हैं कि भी कोई भी जो कंपाउंड होगा वो किस तरह का रिएक्शंस देगा, उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होगी या फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ क्या होगी, उसकी उसके बेसिस पर उस कंपाउंड का हम लोग ये एप्लीकेशन या यूटिलिटी या एप्लीकेबिलिटी के बारे में जानते हैं। तो ये मेन पर्पस ये जो कंपाउंड्स के जो अलग-अलग प्रॉपर्टी होते हैं या जो कैरेक्टरिस्टिक होते हैं उसे हम लोग स्टडी करके ये पता करते हैं कि वो कंपाउंड किस तरह का केमिकल रिएक्शंस देगा और इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होगी। तो आज ये aromaticity के लेक्चर में हम लोग यहीं ये स्टॉप करते हैं। Thank you very much.